मीन राशि बन गया अत्यंत दुर्लभ शुभ संयोग। 11 अक्टूबर रविवार के दिन रवि पुष्य व स्वार्थसिद्धि महासंयोग से अचानक धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 11 अक्टूबर के राशिफल के बारे में और साथ ही जानेंगे एक ऐसे खास उपाय के बारे में जिसे रविवार के दिन कर लेने से लगातार निरंतर मीन राशि वालों के जीवन में अचानक धन प्राप्ति के योग बनते रहेंगे। सबसे पहले बात करते हैं खास उपाय की। आपको बता दें कि रवि पुष्य नक्षत्र में किए गए उपाय व्यक्ति को अटल और चिरस्थायी नतीजे देने वाले होते हैं। इस दिन महासंयोग में आपको धन लाभ के लिए भगवान विष्णु जी और मां लक्ष्मी का अभिषेक केसर युक्त दूध से जरूर करना चाहिए और साथ ही 11 लघु नारियल की पूजा करके उन्हें लाल कपड़े में बांधकर धन स्थान में भी रखना चाहिए। ऐसा करने से आपके धन में वृद्धि होती है। दोस्तों इस दिन आपको एकाशी नारियल का उपाय भी जरूर करना चाहिए। अब बात करते हैं उस खास उपाय की। दोस्तों इस दिन सुबह जल्दी उठकर सबसे पहले स्नान कर शुद्ध वस्त्र धारण कर लें। इसके बाद तांबे के लोटे में शुद्ध जल भरकर कुमकुम व लाल फूल मिलाकर सूर्य को अर्घ्य दें। दोस्तों इस दिन भगवान सूर्य देव का विधिवत तरीके से पूजन करने से भगवान सूर्य की विशेष कृपा प्राप्त होती है। इसके बाद आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ जरूर करना चाहिए। ऐसा करने से सूर्य को बल मिलता है, वह आत्मविश्वास में वृद्धि होती है। ऐसा करने से सरकारी नौकरी व तमाम तरह के सरकारी कामों, मुकदमेबाजी में आने वाली बाधाएं समाप्त होती हैं। वह नौकरी में, करियर में बेनिफिट प्राप्त होते हैं। नौकरी में तरक्की के रास्ते खुलते हैं। नई नौकरी में आने वाली अड़चने दूर होती हैं। दोस्तों इस दिन एक तांबे का छल्ला पुरुष अपने दाएं हाथ की अनामिका उंगली में और स्त्रियां बाएं हाथ की अनामिका उंगली में जरूर धारण करें। जिन लोगों की कुंडली में सूर्य नीच राशि में है, शत्रु राशि में है, नीच स्थान में है, शत्रु भाव में है, शत्रु ग्रहों के साथ है, पाप प्रभाव में है, शनि राहु केतु की दृष्टि से पीड़ित है, कुंडली में सूर्य शुक्र, सूर्य चंद्रमा, सूर्य शनि, सूर्य राहु, सूर्य केतु की युति है या फिर सूर्य की डिग्री कमजोर है, सूर्य बलहीन है, सूर्य तीन या पांच ग्रहों की युति में है, तब भी रवि पुष्य नक्षत्र में कम से कम 700 ग्राम गेहूं का दान किसी ब्राह्मण को जरूर करना चाहिए। इसके बाद शुभ मुहूर्त में अपने सामने साफ थाली रख लें और उस थाली में चंदन या कुमकुम से अष्टदल बनाकर उस पर एक नारियल रख दें और अगरबत्ती व शुद्ध घी का दीपक लगाएं। इस नारियल पर लाल फूल, चावल, फल व प्रसाद चढ़ा दें। लाल रेशमी वस्त्र लें, उसमें से थोड़ा सा हिस्सा इस नारियल पर ढक दें और शेष नीचे बिछाकर उस पर केसर से यह मंत्र लिख दें। मंत्र ओम श्रीम ह्रीम क्लीम एम महालक्ष्मी स्वरूपाय एकाशी नालिकेराय नमः सर्व सिद्धि कुरु कुरु स्वाहा। इस मंत्र को लिख दें। इस रेशमी वस्त्र पर नारियल को रख दें और यह मंत्र पढ़ते हुए उस पर 108 गुलाब की पंखुड़ियां चढ़ा दें। हर पंखुड़ी चढ़ाते समय इस मंत्र का उच्चारण जरूर करें। ओम एम ह्रीम श्रीम एकाशी नालिकेराय नमः। इस मंत्र का उच्चारण करते रहें। इसके बाद गुलाब की पंखुड़ियां हटाकर उस रेशमी वस्त्र में नारियल को लपेटकर थाली में चावलों की ढेरी पर रख दें और इस मंत्र की एक माला का जाप कर लें। ओम ह्रीम श्रीम क्लीम एम एकाशाय श्री फलाय भगवते विश्वरूपाय सर्व योगेश्वराय त्रैलोक्यनाथाय सर्व कार्य प्रदाय नमः। इस मंत्र का जाप कर लें, एक माला जाप कर लें। उसके बाद अगले दिन से दिवाली तक रोज 21 गुलाब से पूजा करें और उस रेशमी वस्त्र में लिपटे हुए नारियल को पूजा स्थान में, घर के मंदिर में रख दें। इस प्रकार से एकाशी नारियल को घर में स्थापित करने से अपार, असीम व स्थिर धन लाभ होता है। रविवार का दिन मीन राशि वालों को पिछले किए गए निवेश से लाभ दे सकता है। इस दिन पुराने उधार की वापसी हो सकती है। नए कामों के लिए रुपया पैसा लगाया जा सकता है। मीन राशि वालों को अचानक धन लाभ इस दिन होगा, लेकिन सावधानी से चलना होगा। सट्टे लॉटरी में एकदम से बड़े रिस्क इस दिन ना लें। इस दिन आपका मन प्रसन्न रहेगा। प्रेम संबंधों के लिए समय बेहतरीन है। शिक्षा में भी लाभ की प्राप्ति होगी। सेहत भी अच्छी रहेगी, लेकिन इस दिन भागदौड़ बढ़ सकती है। आप अनुशासन में रहना पसंद करेंगे, अधिक मेहनत करना पसंद करेंगे। आपका कॉन्फिडेंस भी बेहतर होगा और आपके अधिकारों में भी वृद्धि होगी। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और जय माता दी जरूर लिखें।